सभी को नमस्कार मेरा नाम कृष्णा कुश्वा है मैं सात्वी कक्षा में पढ़ता हूँ मैं मुस्तिफा ट्यूशन सेंटर्ज के माध्यम से सभी को ये संदेश देना चाहूँगा कि धीरे-धीरे मनुश्य पेड़ों का महत्व भूलते जा रहा है पेड़ अपने कटव्य को कभी नहीं बूलते हैं पेड़ हमें कई विभिण तरीकों से फायदा पहुंच आते हैं जैसे कि पेड़ हमें प्रानवायू देते हैं पेड़ हमें फनीचर देते हैं पेड़ों से हमें फनी चलिता है, पेड़ों से हमें बारिश होती है, अगर आज पेड नहीं होते तो इस दुनिया में कई सारी चीजों की कमी होती, और खास करके जीवन की कमी, जीवन का नाम और निशान इस दुनिया से मिट जाता है, तो मैं सभी को ये कहना चाहूंगा कि अगर आप पेड़ों को फाइदा नहीं पहुचा सकते तो उन्हें नुकसान भी नहीं पहुचा है, क्योंकि हमें आने वारी पीड़ियों में हमें बहुत नुकसान हो सकता है, इसी लिए हमें पेड़ पौदों को काटना नहीं चाहिए, ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौ नमान मिलता है, पेड़ों से हमें औशदी के रूप में दवाया मिलती है, पेड़ों से हमें पेपर मिलता है, पेड़ों से हमें लकड़ी मिलती है, जिससे हमारे घर का कई सारा फरनीचर बनता है, जैसे हमारे घर के दर्वाजे, खिड़किया, सोफा, पलंग, खुरसी, मेज सब कुछ और पेड़ों की वज़े से बारिश होती है और जब बारिश होती है तो इसका फाइदा सब को पहुँचता है मनुश्य को जानवर को पश्यु को और पेड़ों पर जो है कई सारे मकौडे हां अपना घर बसाते हैं अपना घर बसाते हैं और हमें छाया Mais चाया मिलती है मुफ्त की उसका कोई किराय नहीं देना पड़ता तो इसी लिए जब हम एक piping उगाते हैं तो हम घर जब हम एक पेड उगाते हैं तो हम जहाज उगाते हैं ठीक है views लेकिन ये अपने आप में एक बहुत बड़ा जीवन का सुरूप है, तो चे पेड जो है, ये जीवन का एक है मिस्सा है, हमारे जीवन के सच्छे मित्र है, सच्छे साथी है और हम तमाम को अपने सच्छे साथियों का खयाल लगना चाहिए और इस कर्दविय को हकोबी निभाना चाहिए सभी इस वीडियो का देख रहे हैं इस वीडियो का लाइक कीज़े शेयर कीज़े और हमारे चानल MTC Mustafa Tution Center का सब्सक्राइब कीज़े हैपी इंडिपेंडेंस दे टो एव्रीवान थैंक्स पर वाचिंग धनिवाद मेरा भारत महान जाए हिन